आइए देखिए, सुनिए और समझिए Adhyatma विज्ञान, नई दृष्टि, नई खोज। अध्यात्म विज्ञानी अहमदाबाद के स्वामी श्री कमलेशानंद जी के साथ।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं।
भाई और बहनों, दर्शकगण, श्रोतागण, मातृशक्ति को नमन। स्टूडियो के अंदर आज हमें सन्निधि मिल रही है स्वामी कमलेशानंद जी की, जो कि अनुभव ज्ञानी हैं, जो भीतरी जगत के अंदर गोते लगाते हैं, आत्म साक्षात्कार करते हैं और और लोगों को करवाते हैं। इनके जीवन का लक्ष्य है जगत कल्याण करना, जय जगत करना, जगत का भला करना और लोगों को जो कुदरत कुदरत रचना और कुदरत के कानून के बारे में बताना, ताकि कि उससे उनको शाश्वत जो है सुख मिल जावे, क्योंकि सनातन सत्य मिलते ही उसकी निष्पत्ति शाश्वत सुख होती है। तो आप सभी की तरफ से मैं स्वामी जी के प्रति कृतज्ञता हृदय की गहराइयों से प्रणाम करता हूँ। स्वामी जी, हमारी सत्संग बहुत सुंदर चल रही है, तो मेरा अगला प्रश्न जो मस्तिष्क में आ रहा है वो आ रहा है अंतःकरण। अंतःकरण के अंदर मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार से जो अंतःकरण की जो परिभाषा होती है, तो किस तरीके से अंतःकरण बनता है। और खास तौर से एक कंफ्यूजन मेरे मस्तिष्क के अंदर है कि बाह्य जो अंतःकरण की आपने बात कही कि जिसके अंदर जो है वो हमारा वचन और एक्शन यानी काया और मन उसमें साइलेंट है, दिए मन का फिर क्या रोल रहा, क्योंकि दो ही बाह्य में आते हैं और भीतरी में बनाते हैं लाइव वगैरह में, तो खास तौर से मन छूटा है, उसका मैं कारण जानना चाहता हूँ।
जी।
और इसको आप जो है प्रतिष्ठित आत्मा के साथ में और जोड़िए इसको, क्योंकि अंतःकरण जो प्रतिष्ठित आत्मा का भाग है, हमारे श्रोताओं को और विस्तृत रूप से प्रतिष्ठित आत्मा का बहुत इंटरेस्ट है, क्योंकि ये नई खोज है, नई बात है, इसको प्रतिष्ठित आत्मा के साथ जोड़ करके समन्वित रूप के अंतःकरण और प्रतिष्ठित आत्मा के बारे में बताइए।
जी। यस, जय सच्चिदानंद। सबसे बड़ी बात यह है कि हमने अगले एपिसोड के अंदर ज्ञान और दर्शन के बारे में विस्तार से बताया था कि मिथ्या ज्ञान, मिथ्या दर्शन क्या है, जो अज्ञान का हिस्सा है। मिथ्या ज्ञान का मतलब होता है आत्मा को ही नहीं मानना, नहीं समझना, आत्मा की ही क्वालिटी को नहीं समझना, स्वीकारना, इसको मिथ्या ज्ञान कहते हैं। और मिथ्या दर्शन का मतलब होता है कि हम इस दुनिया के सनातन सत्य को कुदरत और कुदरती कानून और कुदरती रचना के रूप में नहीं मानना और रिलेटिव सत्य को ही सनातन सत्य मानना, ये मिथ्या दर्शन है।
मगर जो तीसरा था मोहनीय कर्म, ये भी अज्ञान का ही एक भाग है। मोहनीय कर्म शब्द क्यों आया? जब आत्मा में ही अनंत सुख है तो मोहनीय कर्म के रूप में क्यों आया? तो कहने का मतलब यह है, जहां तक प्रतिष्ठित आत्मा के पास अज्ञान है, पांच इंद्रियों का ज्ञान है, पांच इंद्रियों के माध्यम से जो दिखता है उसका ज्ञान है, वहां तक ये प्रतिष्ठित आत्मा पांच इंद्रियों के माध्यम से बाहर ही सुख ढूंढने का प्रयास करती रहेंगी, कहीं अवतारों से। इसी को कहते हैं मोहनीय कर्म। यानी आत्मा के अलावा दुनिया की कोई भी चीज में सुख है ऐसा मानना, ऐसे प्राप्त करने का प्रयास करना, ऐसी भावना करना, और जब उनका फल आता है तो अनुभव करना कि उसमें से सुख मिला, ये सब मोहनीय कर्म का हिस्सा है। और ये मोहनीय कर्म अज्ञानता का हिस्सा है। कुदरत का कानून बिल्कुल साफ है, ये दुनिया के अंदर सुख और दुख जैसी कोई चीज है ही नहीं, मैंने रखी भी नहीं है। लोग मानते हैं वो अपने मन से, बुद्धि से, अहंकार से, अपनी सोच से, समझ से मानते हैं। वास्तव में इस दुनिया में सुख दुख जैसी कोई चीज नहीं है, मैंने रखी भी नहीं है। तो फिर प्रश्न होता है आम आदमी को, तो फिर सुख दुख की अनुभूति क्यों होती है? तो ज्ञानी पुरुष कहते हैं ये तो आपकी मान्यता है। कुदरत तो कहते हैं भाई मैंने तो एग्जाम का रिजल्ट दिया, अभी रिजल्ट को आप सुख मानो दुख मानो, दैट इज योर सब्जेक्ट. सुख दुख मेरा सब्जेक्ट नहीं है। अगर कोई व्यक्ति ने स्कूल और कॉलेज के अंदर 100 मार्क्स में से सिर्फ 25 मार्क का ही सही उत्तर दिखा है और 75 का सही उत्तर नहीं लिखा है, और दूसरी व्यक्ति ने 100 में से 50 मार्क का सही उत्तर लिखा है और तीसरी व्यक्ति ने 100 में से 75 मार्क का सही उत्तर लिखा है, तो टीचर क्या करेंगे? 25 वाले को 25 देंगे, 50 वाले को 50 देंगे और 75 वाले को 75 देंगे। तो टीचर ने रिजल्ट दिया या आपको पास फेल किया? थिंक अबाउट। टीचर हमको पास फेल नहीं करती है, टीचर रिजल्ट देती है और नियमों के मुताबिक जब लेस देन 35 या 45 आता है तो इसको फेल बोलते हैं।
बाकी टीचर ने तो किसी के प्रति राग नहीं किया, किसी के प्रति द्वेष नहीं किया है, उन्होंने तो रिजल्ट दिया। ऐसे कुदरत क्या करती है, भाई तुम कर्म करते हो राग द्वेष से, अज्ञानता से, मैं उनका रिजल्ट देता हूं। अभी आप इसको सुख मानो दुख मानो, वो तो आपकी मान्यता है। मैंने कभी किसी को सुख दुख नहीं दिया है, मैंने तो कर्मों का फल दिया है। मगर सब लोग अपनी मान्यता से उसको मानते हैं कि यह सुख है या दुख है। जब एक गरीब को, जब एक मंदिर के बाहर एक गरीब बैठा है और मैं उनको पांच रुपया दान में देता हूं तो उनके लिए सुख है। और वही मंदिर के बाहर कोई व्यक्ति BMW में से आती है और उतरती है, मैं उनका पांच रुपया दूंगा तो उनके लिए इंसल्ट या तो दुख है। तो ये कुदरत देती है या आपकी मान्यता है, ये तो समझो। कुदरत कहती है सुख सुख और दुख जैसी चीज मैंने दुनिया में रखी ही नहीं है, आप मानते हो। एक व्यक्ति कहती है मैं जब मैं जब सोनी का काम करता हूँ, ज्वेलरी का काम करता हूँ, तो जब मैं मैं किसी को ज्वेलरी बेचता हूँ तो मेरे को सुख होता है। लेडीज कहती है हम खरीद को पहनने में सुख होता है, ये तो आपकी मान्यता है। बिल्डर कहता है मेरे को मकान बेचने में सुख है, और कस्टमर कहता है मेरे को खरीद कर रहने में सुख है, ये तो आपकी मान्यता है। एक व्यक्ति कहता है मेरे को शादी न करने में सुख लगता है, दूसरा कहता है मेरे को शादी करने में सुख लगता है, ये आपकी मान्यता है। एक कहता है मेरी शादी नहीं होता है इसीलिए मैं दुखी हूँ, दूसरा कहता है मेरी शादी हो गई बाद में मैं दुखी हूँ। तो सबकी अपनी अपनी मान्यता है। ये कोई सनातन सत्य या कुदरत का कानून नहीं है, उसी को तो अज्ञान कहते हैं। मगर हम आज तक ये बात को समझने की कोशिश तक नहीं किया। जब कुदरत साफ बोलता है ये मनुष्य वचन काया भी तुम्हारा नहीं है, सत्ता संपत्ति संबंध और साधन भी तुम्हारा नहीं है और हो भी नहीं सकता है, फिर सुख दुख की कल्पना क्यों करते हो? जो संजोग आता है वो कर्मों के फल स्वरूप आता है, उसमें टाइटल मत लगाओ सुख और दुख, इसमें वितराग रहो। कैसे वितराग रहो? हर अवस्था को कुदरती कानून के मुताबिक देखो, कुदरती रचना के मुताबिक देखो। ये अवस्था कुदरत ने दिया है, चाहे वो हमारी मान्यता का मुताबिक सुख वाली है या तो दुख वाली है। सभी अवस्था कितनी दिया है? कुदरत ने दिया है। क्यों दिया है? कर्मों के फलस्वरूप। तो कुदरती रचना के रूप में स्वीकार करो, कुदरती कानून के रूप में स्वीकार करो, तभी तो राग द्वेष नहीं होगा, तभी को मालिक की भाव और कर्ता भाव में नहीं होगा। नहीं तो ये राग द्वेष होगा, मालिक की भाव कर्ता भाव होगा, नए कर्म बनेंगे तो कर्म फल के लिए जन्म मरण भी कुदरत ही देंगे।
तो इसीलिए ये आध्यात्म विज्ञान के अंदर ये तीन बातों को, ज्ञान आवरण, दर्शन आवरण और मोहनीय कर्म, तीनों का एक नाम है अज्ञान। और वो अज्ञान के आधार से हम आत्मा की अनंत शक्ति और आत्मा के अस्तित्व को हम अनुभव नहीं कर सकते, उसका नाम है अंतराय कर्म। ये चार कर्म को जैन परिभाषा में घाती कर्म बोलते हैं, जो आत्मा की अनंत शक्ति को घात करता है, आत्मा के अस्तित्व को घात करता है। और ये अगर चार कर्म खत्म हो गए, अज्ञानता खत्म हो गई, उसी को तो केवल ज्ञान कहते हैं। भले ही बाकी के चार कर्म, नाम कर्म, गोत्र कर्म, वेदनीय कर्म, आयुष्य कर्म, इसका एक नाम है अघाती कर्म, जो आत्मा का अस्तित्व और अनंत शक्ति का वो घात नहीं करते हैं। ये चार प्रकार के कर्म है, अघाती कर्म, नाम कर्म, गोत्र कर्म, वेदनीय कर्म, आयुष्य कर्म। ये तो मन वचन का से भुगतान करने का है, इससे आत्मा से कोई मतलब नहीं है। वो तो अज्ञानी को भी होगा, ज्ञानी को भी होगा और केवल ज्ञानी को भी होगा, क्योंकि ये तो बॉडी की बात है। आप समझे? तो इंपॉर्टेंट बात है ये है, जहां तक अज्ञान है वहां तक जन्म मरण है और वहां तक हमको ये दुनिया में घूमना ही है। और इसको नाश करने के लिए सनातन सत्य, कुदरती कानून, यूनिवर्सल ट्रूथ लॉ, उसके अलावा कोई चारा नहीं है। तो इसीलिए मैंने कहा ये बात समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि आखिर ये जो मिथ्या ज्ञान, मिथ्या दर्शन, मोहनीय कर्म है, जिसके आधार से अज्ञान है, इसको हम कैसे नाश नाश कर सके, ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा कनेक्टेड क्वेश्चन था मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार का। ये क्या है? मैंने अगले एपिसोड में बताया, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार is a processing factory of a new cause. तो आप इसको एक नाम बताओगे तो इसको अंतःकरण भी बोलेंगे और दूसरा एक नाम बताओगे तो इसको मन भी बोलेंगे। मन के ही चार फेसिस है, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, वो मन का ही चार फेसिस है, चार चीज नहीं है, चार प्रकार का रोल है। वही मन विचार करता है, वही मन बुद्धि के उपयोग करता है, लाभ है नुकसान, वही मन के अंदर चित्त है जो ज्ञान दर्शन के रूप में आता है, और वही मन के अंदर अहंकार है। ये चारों फेसिस है मन का। और इसीलिए हमारे धर्म ग्रंथों में भी लगाया है, मन ही बंधन और मुक्ति का कारण है। मन ही बंधन और मुक्ति का कारण भी मन ही है। अगर मन के अंदर सही दृष्टि होगी, वो ही अज्ञान को नाश करेंगे, उनका भी अस्तित्व लाइफ खत्म हो जाएगा। तो फिर मन नहीं होगा तो फिर नए कर्म कैसे बनेंगे?
और जो पुराने कर्म है वो तो कुदरत संचालित करती है। जब नए कर्म नहीं बनेंगे, पुराने कर्म कुदरत खत्म कर देंगी, तो आत्मा कहाँ जाएगा? मोक्ष में जाएगा, क्योंकि नए कर्म तो बने नहीं है। यही तो मुक्ति का मार्ग है। उसमें उसमें न त्याग है, न ग्रहण है, न कुछ पाना है, न कुछ खोना है, न मेरा है, न तेरा है, न क्रिया मेरी है, न तेरी है। ये सब कुछ बातें हमने अभी तक रैंडम जानी थी। तो अभी जो मैंने कहा दो प्रकार का अंतस्करण है, उसमें से चार्ज और डिस्चार्ज बताया। तो जो चार्ज मन बुद्धि चित्त अहंकार है उसमें प्रोसेस होती है, वो प्रोसेस से स्पीच और एक्शन का बीज होता है। नेक्स्ट बर्थ में जो प्रोसेस हुई वो अंतःकरण या डिस्चार्ज हो गया, एज it is readymade, और स्पीच और एक्शन का संजोग कुदरत देती है। ऐसे हमारा जीवन चलता रहता है। तो ये से cause and effect, cause and effect इससे होता है। हमको जो लाइव अंतस्करण है, लाइव मन है, इसके अंदर जो अज्ञान है इसको ही मिटाना है। डिस्चार्ज वाले का डिस्चार्ज वाले का अंतस्करण, कोई बाह्यकरण, वो आज का हमारा सब्जेक्ट नहीं है, क्योंकि अभी ये मन वचन काया का क्रिएटर ऑपरेटर डिस्ट्रॉयर नाउ कुदरत है। जो भी आपके मन में होगा वही स्पीच और एक्शन के संजोग कुदरत देंगी। तो ये ऑटो मोड एंड मैकेनिकल रहेगा और इसीलिए उसको ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। मगर दुनिया के लोग बाह्य अवस्थाओं को भी जानने में इतने डीप हो गए ताकि उनका जो रूट है वो न जान सके और नहीं उसमें अंतिम सत्य तक वो जा सके। तो आइए हम सब यही आध्यात्म विज्ञान को और गौर से और डीप से और यथार्थता से समझने की कोशिश करें और अपनी दृष्टि को धन्य बनाएं, परिपक्व बनाएं।
स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद। आपने जो है अंतःकरण की परिभाषा, मन बुद्धि चित्त अहंकार और इन चारों को मन के फेसेस बताए, और यही अंतःकरण है। और बाह्य अंतःकरण और जो भीतर का अंतःकरण वो तो लाइव है, और बाह्य अंतःकरण है वो भुगतान है। बहुत सुंदर व्याख्या, उसकी भेद रेखा, उसकी लाइन ऑफ डिमार्केशन करके बताया, चीज बहुत स्पष्ट हुई, प्रतिष्ठित आत्मा की बात भी स्पष्ट हुई, और जो हमारा अज्ञानता के बारे में वो भी बात स्पष्ट हुई। उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। स्वामी जी, अज्ञानता से जुड़ा हुआ एक प्रश्न है कि व्यक्ति चिंतन करता है अपने इस वर्तमान जीवन के अंदर कि मेरे से कोई गलती न हो, मैं किसी को कष्ट नहीं दूं, चाहे घरवाली हो, चाहे परिवार हो, चाहे बाहर के लोग हो, सब चिंतन करता है और सोच कर रखता है कि मुझे किसी को तकलीफ नहीं देनी है। लेकिन क्या होता है कि जब कोई ऐसी परिस्थिति खड़ी हो जाती है कि वह व्यक्ति गुस्सा कर लेता है, वह किसी को मार देता, थप्पड़ मार लेता है और किसी के साथ में मिसबिहेवियर कर लेता है, डिसऑनेस्टी कर लेता है। मन में वो समझता है मुझे नहीं करना है, लेकिन परिस्थिति जब आती है, जब वो फील्ड में उतरता है तो ऐसा कर बैठता है, तो नहीं चाहते हुए भी ये जो है हो जाता है। तो इसके होने का क्या कारण है? ये हर एक के साथ होता है। तो व्यक्ति को ऐसा आप अपने अध्यात्म विज्ञान से बताइए इसका रीजन क्या है, और उस रीजन को पता करके हम अपने आप में अवस्थित होकर के और जो हमारा होने वाला उसको रोक सके, ऐसा कोई सूत्र दीजिए।
जय सच्चिदानंद। यही तो रहस्य है आध्यात्म विज्ञान का। आज इंसान, आम इंसान कहो या धर्मगुरु कहो, यही तो नहीं जानते, रहस्य नहीं जानते। वो धर्म जानते हैं, रहस्य नहीं जानते हैं। इसीलिए आध्यात्म विज्ञान जानना सबके लिए बहुत आवश्यक है। और यह आध्यात्म विज्ञान के अंदर कुदरत, कुदरती कानून और कुदरती रचना को समझना हमारे सबके लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बात सही है कि संजोग आते हैं तो खराब अच्छे विचार भी आ जाते हैं, भाषा भी निकल जाती है और वर्तन भी ऐसा हो जाता है। सभी व्यक्तियों का अनुभव है। और ये भी बात मालूम है कि जो खराब विचार आते हैं, भाषा निकल जाती है, बर्तन हो जाता है, वो सही नहीं है, इसका ज्ञान भी हमारे पास है। ऐसा नहीं कि नहीं है, ज्ञान है, मगर फिर भी हो जाता है, फिर पश्चाताप भी होता है, फिर लगता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, अच्छी बात है, मगर इनका रहस्य क्या है, साइंस क्या है, वो इंपॉर्टेंट बात है। इंपॉर्टेंट बात कुदरती कानून के मुताबिक ये है, कुदरत ने साफ कहा है सबको कि जन्म से मौत तक आपके वर्तमान मन वचन काया से जो कुछ भी होता है, इसके लिए आप हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं हो। मन से, वचन से, काया से जो कुछ भी होता है, इससे आप हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं हो, क्योंकि उसका क्रिएटर, ऑपरेटर, डिस्ट्रॉयर मैं हूं, इसीलिए जिम्मेदार नहीं हो। मगर हम आज तक समाज के माध्यम से, परिवार के माध्यम से, धर्मगुरुओं के माध्यम से, शिक्षित व्यक्तियों के माध्यम से हमने यही जाना है कि ये विचार मैं करता हूं, जबान मैंने बोली, बर्तन मैंने किया, बस यही तो कंफ्यूजन है।
और इसीलिए गलती होने के नाते हम गलती को कभी स्वीकार करते हैं, कभी नहीं भी करते, क्योंकि अहंकार बीच में आ जाता है, कभी द्वेष बीच में आ जाता है, कभी राग बीच में आ जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसके पीछे का जो रहस्य है वो नहीं जानते हैं। तो मन वचन काया की अवस्था मात्र कुदरती रचना है, मगर ये कुदरती रचना के पीछे हम उसको कुदरती रचना के रूप में नहीं जानते हैं। और इसीलिए हमको लगता है कि ये मैंने किया, ये आपने किया, ये मेरा है, ये तेरा है, मेरे को ऐसा विचार नहीं करना चाहिए, मेरे को ऐसा बोलना चाहिए या तो नहीं बोलना चाहिए, मेरे को ऐसा ही वर्तन करना चाहिए या तो नहीं करना चाहिए। मगर मेरे को ये समझ में नहीं आता है, अगर आप आध्यात्म के मार्ग में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको आत्मा का अनुभव करना है, प्रकृति का करना है या प्रकृति को सुधारना है, किसका करना है डिसाइड करो पहले। क्योंकि प्रकृति का तो जन्म जीवन मृत्यु दोनों तीनों कुदरत के हाथ में है, हमारे हाथ में है नहीं। इनको सुधारोगे तो भी और बिगाड़ोगे तो भी, तो फायदा क्या है आपको? अगर आपकी प्रकृति आज खराब है, आपने अच्छे भाव कर दिए तो नेक्स्ट बर्थ में आपकी प्रकृति अच्छी आएगी, मैं मानता हूं। मगर जैसे बुरी प्रकृति को भी जलाना है, अच्छी प्रकृति को भी जलाना ही है, तो बेनिफिट क्या होगा? आत्मा से तो कोई मतलब ही नहीं है। प्रकृति अच्छी है, प्रकृति बुरी है, इससे सामाजिक और धार्मिक फर्क होता है, आध्यात्मिक फर्क नहीं होता है। हम जब मुक्ति के मार्ग में आगे बढ़ना चाहते हैं, आध्यात्मिक विज्ञान को समझना चाहते हैं, सनातन सत्य को समझना चाहते हैं, कुदरती कानून को समझना चाहते हैं और हर अवस्था को कुदरती रचना के रूप में देखना चाहते हैं, हमको ये रहस्य विज्ञान के रूप में, सिद्धांत के रूप में समझना ही पड़ेगा और कोई सॉल्यूशन नहीं है। और मैंने अपने प्रवचनों के अंदर, अपने सत्संग के अंदर कहीं बार कह चुका हूँ कि ये जो मैं विज्ञान बोलता हूँ, आध्यात्म विज्ञान, जो कुदरत, कुदरती कानून और कुदरती रचना के ऊपर आधारित है, ये विज्ञान राम कृष्ण महावीर को भी समझना ही पड़ा था। और जितने भी लोग संसार से मुक्ति पाया, सभी लोग को ये विज्ञान बिना समझे इनको वितरागता या अज्ञान नाश करना या आत्मा का अनुभव करना संभव है ही नहीं। और इसीलिए मैं मानता हूँ हम सब भी यही आध्यात्म विज्ञान को और गौर दृष्टि से और डीपली और शार्पली हम समझने की कोशिश करेंगे तो धीरे धीरे सभी रहस्य मालूम होंगे और आप सबको भी समझ में आ जाएगा ये आध्यात्म विज्ञान हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है समझना। और ये सनातन सत्य है।
और इसका प्लस पॉइंट ये है कि अगर आपने इस बर्थ में फाइव टेन परसेंट भी सनातन सत्य जाना है तो never destroy, it is convert in a development. सनातन सत्य ही तो डेवलपमेंट है और रिलेटिव सत्य ही तो अज्ञान है। अज्ञान कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है, अज्ञान से तो कर्म बनता है, उनकी भुगतान मिलती है, खत्म हो गया। सनातन सत्य का दूसरा नाम, सनातन सत्य को जानना, दृष्टि से उपयोग करना, अनुभव करना, उसी का दूसरा नाम है डेवलपमेंट। जो carry forward birth to birth होता है वो कभी नाश नहीं होता है। और अज्ञान तो नाश हो जाएगा। अज्ञान का मतलब रिलेटिव सत्य। आज आप डॉक्टर बने हैं, गोल्ड मेडलिस्ट बने, चालीस साल की प्रैक्टिस किया, फिर आपका डेथ हो गया, फिर आपका जन्म हुआ, फिर पाँच साल हुए, फिर आपको बाल मंदिर में जाना पड़ेगा, क्योंकि ये तो अज्ञान है, ये सनातन सत्य नहीं है, ये कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है। कोई भी ज्ञान कहो तो रिलेटिव सत्य का ज्ञान है वो कभी कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है, मगर कर्म और कर्म फल के रूप में हमको मिलता है। मगर यूनिवर्सल ट्रूथ को ही, यूनिवर्सल ट्रूथ के अनुभव को ही डेवलपमेंट बोला जाता है, और वही डेवलपमेंट कभी डिस्ट्रॉय नहीं होगा, हर बर्थ कैरी फॉरवर्ड होगा, तभी तो एक दिन व्यक्ति को केवल दर्शन और केवल ज्ञान होता है। अगर हर अवतार में यही प्रोसेस एक एक से करनी है तो किसी को केवल ज्ञान कब होगा? ये पॉसिबल नहीं होता है। मगर आध्यात्म विज्ञान में डेवलपमेंट हर अवतार में कैरी फॉरवर्ड होता है। तो आइए हम सब यही आध्यात्म विज्ञान को और गौर दृष्टि से यथार्थ रूप से हम डीपली शार्पली हम समझने की कोशिश करें और अपने ही जीवन को धन्य बनाएं। यही मेरी शुभकामना।
स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद। अज्ञान, ज्ञान और अज्ञान क्यों पैदा होता है, इन सब बातों का विवेचन सुना और एक सबसे बड़ी बात जो मेरा प्रश्न का उत्तर मिला, जिससे श्रोताओं को बहुत जानकारी मिली, जो कुछ भी मन वचन काया की हमारे से क्रिया होती है उसके लिए हम जिम्मेवार नहीं हैं। आप किसी को थप्पड़ मारोगे, किसी से बुरा व्यवहार करो, अगर वो हमारा वो नियत है वो तो होगा ही, तो उसके अंदर हम जिम्मेवार नहीं है। लेकिन उस समय के अंदर जो हमारा अच्छा सुंदर भाव होता है, विचार आता है, बुरा आता है, जो कि आत्मा से जुड़ा हुआ है, उसके लिए हम स्वतंत्र हैं। यानी स्वतंत्रता और स्वतंत्रता की बात है कि एक में हम स्वतंत्र है, दूसरे में हम स्वतंत्रता है। तो हमें अज्ञान के रूप में हम स्वतंत्र हो गए और ज्ञान के रूप में हम स्वतंत्र हैं, उसका डेवलपमेंट होता है। तो हमें डेवलपमेंट की ओर जाना चाहिए, सनातन सत्य की ओर जाना चाहिए और हमें अपने ज्ञान का और विकास करके और मुक्ति की ओर प्रयाण करना चाहिए। आपके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी। सभी श्रोताओं की तरफ से सभी श्रोता बहुत ओतप्रोत हो रहे हैं और आपकी पीयूष वाणी को सुन करके और सबको अमृत की प्राप्ति हो रही है। आपके प्रति कृतज्ञता और आपके प्रति जय सच्चिदानंद।
जय सच्चिदानंद।
आइए देखिए, सुनिए और समझिए अध्यात्म विज्ञान, नई दृष्टि, नई खोज। आध्यात्म विज्ञानी अहमदाबाद के स्वामी श्री कमलेशानंद जी के साथ।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं।